अकादमी की अध्यक्षा मनोहर पटेल, वर्षा प्रफुल्ल पटेल 28 अप्रैल 2022 को दिल्ली से nagpur एयरपोर्ट पहुंचे, जहां उन्होंने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात की। इस दौरे के दौरान वर्षा पटेल ने साकोली और लखनी में जल्द से जल्द फ्लाईओवर शुरू करने की संभावना पर चर्चा की। सुविधाओं पर भी चर्चा की गई। नितिन गडकरी ने वर्षा पटेल को आश्वासन दिया कि नागरिकों को सुविधाएं प्रदान करके साकोली और लखनी फ्लाईओवर को जल्द से जल्द यातायात के लिए खोल दिया जाएगा। वर्षा पटेल ने नितिन गडकरी को तहे दिल से धन्यवाद दिया। पिछले ढाई साल से साकोली और लखनी में हाईवे पर फ्लाईओवर का काम शुरू हो चुका है और दोनों फ्लाईओवर का काम पूरा हो चुका है। पुल पर यातायात बंद होने से दोनों शहरों में यातायात की बड़ी समस्या है। यातायात अक्सर बाधित होता है और वाहन मालिकों सहित नागरिकों को बेवजह नुकसान उठाना पड़ता है। इसलिए मांग की गई कि तैयार साकोली और लखनी फ्लाईओवर पर जल्द से जल्द यातायात शुरू किया जाए। वर्षा पटेल ने नितिन गडकरी के साथ नागरिकों के लाभ के लिए दोनों पुलों पर सुविधाएं प्रदान करने की आवश्यकता के बारे में चर्चा की। नितिन गडकरी ने यह भी आश्वासन दिया कि जल्द से जल्द सुविधाएं उपलब्ध कराकर पुल को परिवहन के लिए शुरू किया जाएगा। वर्षा पटेल ने नितिन गडकरी को तहे दिल से धन्यवाद दिया। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।